हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारे Vacancy Era Education में। तो सभी छात्रों का दिल से स्वागत किया जाता है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज फिर से हम ITI वालों की बात करेंगे, सिर्फ और ITI, ITI वाले स्टूडेंटों की। तो दोस्तों आपको बता दें कि, अ, जैसे जनवरी माह की बात करें तो काफ़ी ढेर सारी ITI की वैकेंसी निकली है, पर पद कम होने के बावजूद भी सिर्फ ITI, 10वीं पास, ITI, diploma, इन चीज़ों को ही महत्व दिया गया है। इस बार फरवरी स्ट-, मार्च स्टार्ट हो गई, फरवरी ख़त्म हो गई। तो दोस्तों मार्च स्टार्ट होते ही मार्च में भी कुछ ऐसी वैकेंसियाँ जैसे फरवरी में नोटिफिकेशन जारी होते हैं उनके, और उनके मार्च में आवेदन होना शुरू था, यानी कि अब आवेदन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। तो आप इन पोस्टों को भी देख सकते हैं। पोस्टों की संख्या भले ही कम है लेकिन आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। पोस्टों की संख्या आपके पास करीबन 150 से अधिक पोस्टें काफ़ी होती है, इतनी पोस्टें आवेदन करने के लिए। कंडीशन आपके पास ये होगी, अगर आप ये करना चाहते हैं तो आवेदन कीजिएगा, अन्यथा मत कीजिएगा। यहाँ पे दिया हुआ है ITI Trade भर्ती, इसमें BEL यानी कि भारतीय इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, जो भारतीय इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड की कंपनी है जिसके अंदर आपको रिक्वायरमेंट की गई है, रिक्वायरमेंट के अनुसार भर्ती की गई है, जिसमें किसी प्रकार का कोई एग्जाम नहीं होगा। आप इसमें महिला और पुरुष दोनों ही आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की प्रक्रिया आपको ऑनलाइन शुरू हो चुकी है, आप ऑनलाइन कर सकते हैं। इसे फिल करने के लिए आपको 100 रुपये देना होगा, जबकि वो जनरल कैटेगरी को और ओबीसी कैटेगरी को देना होगा। जबकि एससी और महिला किसी भी प्रकार की हो, उसे उन्हें किसी कैटेगरी की हो, किसी भी कैटेगरी से या किसी भी राज्य से हो, वो भी इसमें किसी प्रकार का पेमेंट नहीं देना होगा। सैलरी की बात करें 8000 से स्टार्ट होगी, इससे अधिक तक भी आपको सैलरी दी जा सकती है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारे Vacancy Era Education के चैनल के तहत। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अगर आपको पसंद आए तो एक बार लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं आगे आप लोगों के लिए कौन सी भर्ती है, किस लेवल की भर्ती, आखिरकार इसमें आप लोग आवेदन करेंगे, किस पोस्ट के अनुसार करेंगे, क्या है क्या नहीं है, ये भी हम जानकारी आपको दे देते हैं। <clears throat> तो दोस्तों आपके सामने जो भी होगा आपके सामने होगा, क्योंकि मैं पहले भी कहता हूँ जो भी होगा आपके सामने होगा। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे थे भारतीय इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, एक गवर्नमेंट संस्था है, एक गवर्नमेंट से रिलेटिव एक संस्था है जिसमें जो ट्रेड अप्रेंटिस सिलेक्शंस। तो दोस्तों ये भी एक अप्रेंटिस ही है, यहाँ पे, अ, मुझे दिख गया है, आपको भी दिख ही गया होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है कि अप्रेंटिस सिलेक्शन। तो दोस्तों ये भी ITI वालों के लिए अप्रेंटिस की पोस्ट है। अगर आप, इसमें BEL में यानी कि भारतीय इलेक्ट्रिकल कंपनी में अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो शायद कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों जनवरी माह की बात करें तो रेलवे ने भी काफ़ी अप्रेंटिस निकाल दिया है और हर एक कंपनी या फिर हर एक डिपार्टमेंट जो भी टेक्निकल लेवल से है उन्होंने सबने सिर्फ और सिर्फ अप्रेंटिस की निकाली है। तो एक बार फिर से आप लोगों के लिए अप्रेंटिस है, अगर आप चाहें तो इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए ये 28 फरवरी को नोटिफिकेशन जारी हुआ था और ये फीडर्स, ट्यूनर, इलेक्ट्रिकल्स, मैकेनिकल्स और इससे civil branch department, mechanicals, refrigerator, electronics, male, welders, coppers, ये सारी पोस्टें हैं। मैंने कहा था 150 पोस्टें आप सभी की होगी, सैलरी अलग-अलग पोस्टों के अनुसार है। तो दोस्तों निराश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इसमें चाहते हैं अप्रेंटिस में आवेदन अप्रेंटिस करना चाहते हैं तो आप कर लीजिए। हो सके कि शायद इसमें आपको परमानेंट जॉब भी मिल जाए, आगे देखते हैं, हो सके कि आपको परमानेंट जॉब भी इसमें मिल सकती है। Application online mode candidate apply कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए इकतीस सॉरी पच्चीस फरवरी से आवेदन कीजिएगा और इसमें आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, आप आवेदन कीजिएगा। NCVT वाले स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं जिसने जिन्होंने 31 मार्च तक आप इसमें अपनी ITI पास कर चुके होंगे। अगर दोस्तों अभी तक आपका रिजल्ट नहीं आया तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि ये उन्हीं स्टूडेंटों के लिए जो अपेयरिंग में भी चल रहे हैं। इसी दौरान एज लिमिट की बात करें, 18 तो हो गई होगी, 21 वर्ष या इससे अधिक तक आपकी आयु सीमा होगी, यानी कि 25, 27, 30 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। इसी दौरान हम आगे बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं इनवैलिड जो छात्र छात्राएं हैं वो सिर्फ और सिर्फ ITI NCVT पासिंग से होनी चाहिए। अप्रेंटिस की आवेदन प्रक्रिया करते हैं तो आपको पता है कि इसमें रिटन टेस्ट होता है, apprentice in the written test, तो इसमें रिटन टेस्ट भी होगा। Pass class of require BEL employ word जो appearing appearing in the written test. अगर जो स्टूडेंट अपेयरिंग में हैं ITI के अकॉर्डिंग, वो अभी ITI एग्ज़ाम दे चुके हैं और रिजल्ट आने वाला है, वो छात्र भी इसमें आवेदन कर सकते हैं। और साथ ही इसमें आपको बता दें कि ये 16 मार्च अंतिम तारीख होगी। 16 मार्च से पहले आपको इस वैकेंसी को फिल करना होगा। इसके ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक यहाँ पे दिया हुआ है, W W dot apprenticeship dot in dot go in पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। आपके पास आधार कार्ड की फ़ोटो होनी चाहिए, आपका दसवीं जो भी क्वालिफिकेशन है उसका सर्टिफिकेट होना चाहिए, पासिंग और फ़ोटो जो आपकी जो फ़ोटो है वो पासपोर्ट साइज की फ़ोटो होनी चाहिए, बैंक अकाउंट डिटेल होनी चाहिए और वैलिड और पास्ट इनमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर भी होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें आवेदन करने हैं। आवेदन करने के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइएगा और जाने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा अप्लाई, अप्लाई लिंक पे, सॉरी अप्रेंटिस पे क्लिक कीजिएगा, स्टेप वन पे।
स्टेप वन पे क्लिक करते आपके सामने सेकंड स्टेप आएगी, जिसमें कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कीजिएगा। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने के बाद आपके पास सेकंड स्टेप आएगी। सेकंड स्टेप में आपके सामने होगा फील योर डिटेल्स, तो आपको अपनी पूरी फील डिटेल इसमें फिल करनी होगी और फिर आप आगे बढ़ सकते हैं। इसी दौरान सेकंड स्टेप में आप इसे एग्री कीजिए। एग्री करने के बाद इसे सबमिट कर दीजिए। सबमिट करने के बाद आप अपनी आप फ़ोटो और वगैरह वगैरह यहाँ पे क्वालिफिकेशन वगैरह आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों पांच स्टेप और छठी स्टेप में आप अपना पूरा विवरण यहाँ पे करके रजिस्ट्रेशन प्राप्त कर रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त कर सकते हैं। और रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करने के बाद आप फिर से आ, अपने जो आपने इनवैलिड जो नेक्स्ट स्टेप होगा पूरा विवरण यहाँ से देख के फिर आप अपने अपनी पोस्ट सेलेक्ट कीजिएगा। और पोस्ट सेलेक्ट करने के बाद किस पोस्ट के लिए कर रहे हैं, जैसे कि रेलवे की अप्रेंटिस हो रही है, आजकल DRDO की हो रही है, कई ऐसी संस्था हैं, तो उनका यहाँ पे अपना जिसमें करना चाहते हैं वो सिर्फ यहाँ पे चूज कर लीजिएगा और इसे फिल कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये है पूरी जानकारी इसकी, और आप अपना फॉर्म भर दीजिए। अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। पूरे 18 स्टेप हैं, 18 स्टेप में अपना इस फॉर्म को फिल करके जानकारी ले सकते हैं। अगर आपको इसका नोटिफिकेशन प्राप्त करना है तो आप हमारे दिए हुए लिंक नीचे पे क्लिक कीजिएगा, आपको इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी प्राप्त हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों ये थी जानकारी। तो प्लीज़ दोस्तों आपसे यही उम्मीद है, अगर आपको ये चीज़ अच्छी लगी, भले ही चाहे आप आवेदन करें या ना करें, तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।